चाल एवं वेग, स्पीड एन वेलोसिटी क्रिया कलाप एक दो बसों, ए व बी की गती से संबंधित कुछ आंकडे, सारणी, क्रमांक एक में दिये गए हैं पहला कॉलम समय दूसरा कॉलम बस ए के द्वारा तै की गई दूरी जो किलोमेटर में है तीसरा कॉलम बस बी के द्वारा तै की गई दूरी किलोमेटर में है इन आकड़ों का अवलोकन करें अवलोकन के पश्चात बताएं की क्या दोनों बसों के लिए समय का अंतराल समान है कौन सी बस समान समय अंतराल में समान दूरी तै करती है उक सारणी क्रमांक एक के अवलोकन से ग्यात होता है कि A वब B दोनों के लिए समय अंतराल समान है बस A द्वारा समान समय अंतराल में समान दूरी 10 किलो मीटर तै की जा रही है जबकि बस B द्वारा समान समय अंतराल में असमान दूरी तै की जा रही है किसी दी गई निश्चित दूरी को तै करने में जैसे 30 किलोमेटर बस A वो बस B द्वारा लिया गया समय अलग-अलग है बस A 30 किलोमेटर दूरी 45 मिनट में तै करती है जबकि B यही दूरी 60 मिनट में इसमें A तेज गती से चलती है और B धीमी गती से चलती है बस के गती की दर का पता लगाने के लिए बस द्वारा इकाई समय में तै की गई दूरी ना पी जाती है इस राषी को चाल कहते हैं और इसका मात्रक S.I. पधति में मीटर प्रति सेकेंड है बस की चाल का अन्य मात्रक किलोमीटर प्रति घंटा भी होता है बस की औसट चाल, बस के द्वारा तै की गई कुल दूरी और कुल समयांतराल का अनुपात होता है बटे कुल समयांतराल क्रिया कलाप 1 में बस A और बस B की चाल की घणना करें प्रातह नौ बजे से सवा नौ बजे तक अर्थात एक घंटे का चोथा भाग बस A की ओसत चाल बराबर 10 किलोमेटर बटे 1 घंटे का चोथा भाग बराबर 10 गुणित 4 किलोमेटर प्रति घंटा बराबर 40 किलोमेटर प्रति घंटा इसी प्रकार बस B की ओसत चाल बराबर 8 किलोमेटर बटे 1 बटे 4 घंटा बराबर 8 गुणित 4 किलोमेटर प्रति घंटा बराबर 32 किलोमेटर प्रति घंटा सारनी क्रमांक दो बस A की चाल नियत है अतह यह समान गती कर रही है जबकि बस B की चाल बदल रही है और वह असमान गती कर रही है अपने दैनिक चीवन से एक समान गती और एक असमान गती परिवर्ति गती के उधारन ढूंडे